हलो दोस्तो आज कुछ दिनों में मैंने सीखा है मैं आप सब के सामने बताना चाहता हूँ ये एक साधरन सा मैगनेटिक बोर्ड है छोटे बच्चों के खेलने में काम में आता है और ऐसे बहुत सारी वीड्स जो हैं वो ऐसी वीड्स इसके साथ में आती हैं यह magnetic beads है, यह magnetic board है, अभी हम एक pattern बनाएंगे beads से, उसको हमको देखना है, हमने एक bead लिया, एक तम center में ले लिया, इसके बाद हमने दो beads लिये, और उनको bead के एक left और एक right में एक angle बना करके हमने रख दिया, फिर हमने कुछ और beads लिये, इस बार हम three beads लेते हैं, और इन three beads को हम फिर उसी क्रम में लगाते हैं, और इस बार हम three beads एक line में हम लगाएंगे, इसी को हम क्रम करते हुए आगे बढ़ाएंगे, और जब हम ये क्रम आगे की तरफ लेके जाते हैं, तो एक beautiful pattern हमारे सामने बन जाता है, इस beautiful pattern को आप हम सब देख सकते हैं, मैंने पहले से बनाया हुआ है, ये एक बेतरीन beautiful pattern जो है, वो हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, यदि हम इस pattern को देख रहे हैं, तो हमारे ध्यान में आएगा, कि इसमें एक specific sequence है, design है, देखने में तो ये एक triangle है, लेकिन इसमें बहुत सारा specification है, जो मैंने सीखा है, मैं आपके सामने बताता हूँ, यहाँ सबसे line में हमने एक saffron color के beads लगाए हैं, ये एक one को represent कर रहे हैं, इधर यहाँ बीच में एक blue color का bead है, ये two को represent कर रहा है, yellow color के फिर दो weeds हैं, इन beads ये three को represent कर रहे हैं, green color के ये four को represent कर रहे हैं, और ये white six को represent कर रहा है, इसी प्रकार से एक क्रम जो है वो आगे बढ़ता चला जाता है, यदि हम इसको अच्छे डंग से देखते हैं, तो हमें इसमें बहुत सारे specific pattern ध्यान में आते हैं, हम इसको और भी कितना भी नीचे ले कर के जा सकते हैं, patterns क्या हैं, इनको समझने के लिए, हम इनके numbers को ध्यान में रखेंगे, यदि हम इसके diagonal में जाते हैं, तो जो first line हमको दिखाई दे रही है, यह same number की है, यदि हम इसको one मान रहे हैं, तो यह सारे number one है, इधर भी one है, इधर भी one है, लेकिन हम यदि दूसरी line, दूसरे column के diagonal में जाते हैं, तो हम यहाँ देखते हैं, यहाँ continuous numbers हैं, यह one, two, three, four, five, six, यह continuous number यहाँ पर form हो रहे हैं, इसके next column में यदि हम जाते हैं, तो यहाँ diagonal में हमको triangular number दिखाई देंगे, triangular number क्या होते हैं, यह मैंने पहली बार ही सीखा है, कि triangular numbers भी होते हैं, यदि हम इसके pattern को देखेंगे, तो यहाँ दिखाई देगा, यह one, three, six, ten, fifteen, इनमें एक specific differences होते हैं, one and three, दो का difference है, three and six, three का difference है, six and ten, four का difference है, ten, fifteen, five का difference है, यदि हम इसको और triangular number को समझना चाहते हैं, number की form है, तो अभी हम आसानी से देख सकते हैं, जब हमने pattern start किया था बनाना, तो हमें ध्यान में होगा, यहाँ one, इसके बाद हमने दो और beads रखे थे, यदि हम तीनों को count करेंगे, तो यह हो जाते हैं, three, one, three, then हमने next line लगाया, और इस next line में हमने और three add किये, तो अब हमारे पास हो गया six, और फिर हमने next line में four और add किये, यदि four and three seven, and two nine and one ten, बने ten, और इसके नीचे जाएंगे, तो हमको यह fifteen marks दिखाई देंगे, fifteen दिखाई देंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, तो one, three, six, ten, fifteen, ये जज़ sequence of numbers होते हैं, ये triangle बनाते समय, इसी sequence में triangle बनता है, इसलिए हम इनको triangular number भी बोलते हैं, इसके बाद next यदि हम line में जाएंगे, तो यहाँ हमको दिखाई क्या दे रहा है, one, then four, then ten, then twenty, इस प्रकार के जो number होते हैं, इनको tetrahedral numbers बोलते हैं, यदि हम एक tetrahedron लें, और tetrahedron में हम layers में pebbles या marbles को रखेंगे, तो इसी क्रम में marbles रखे जाएंगे, मने, जितना size के उपर depend करेगा, तो सबसे नीचे, यदि हम केवल 4 का pattern देखेंगे, तो सबसे नीचे की layer में 20 होंगे, उसके बाद 15, then six and one, तो एक specific pattern जो है, वो हमको यहाँ पर दिखाई देता है, इस pattern को देखकर, ये triangle में हम pattern को देखते हैं, और इन pattern को हम और आगे लेकर के जाएंगे, इनको भी हम थोड़ा सा देखेंगे, triangular का pattern हमने देखा था, उपर हमें एक triangular का pattern दिखाई दे रहा है, जिसमें 1, 3, 6 ये pattern दिखाई दिया, अब हम एक tetrahedral number का pattern देखाएंगे, उससे कितना खुबसूरक design बनता है, tetrahedral में हम लेते हैं, 1, then 4, then 10, अभी हम ये देख रहे हैं, यहाँ नीचे जो lower level है, उस पर हमने 6 beads को design किया है, इस 6 beads के बाद, हम यहाँ 3 beads को और लगाते हैं, और 3 beads को लगाने के बाद, हम इसके उपर, एक bead और लगा देते हैं, वहने 3 layers हमारी हो गई, इस 3 layers में कितना खुबसूरत pattern हमारे सामने बन रहा है, इसको हम देख पा रहे होंगे, यह actual में tetrahedral number से यह खुबसूरत design बना है, और भी हम कई परकार के designs जो हैं वह बना सकते हैं, next हम 9 base लेकर के इसके उपर और 5 beads लगा के हम pattern बना सकते हैं, और भी एक अच्छा pattern बनेगा, बना सकते हैं, और इसके उपर हम जदी एक और रख देते हैं, तो polyhedron, polyhedral numbers का यह pattern बन जाता है, जहां 9 and 5, 14 and 1, 15, इस परकार से हम और भी कई सारे pattern numbers के pattern को से हम बहुत सारे designs बना सकते हैं, यदि हम इस triangle को देखें, तो इस extension में, इस triangle में हमको और एक और concept समझ में आ सकता है, इसको हम pascal triangle बोलते हैं, अगले वीडियो में मैं आपको pascal triangle और उससे हम कैसे, ये कैसे हमारे लिए useful हो सकता है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, जब तक के लिए आप सीखते रहिए, learning महोसब है, आप सभी सीखें, मैं भी सीखता हूँ, तन्यवाद,